नमस्कार, स्वागत है आपका Doctor Saheb में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। इस वक्त मेरे साथ बैठे हैं Dr. Pramod Kumar, जो कि बिहार के सबसे जाने माने और विश्वसनीय हृदय रोग विशेषज्ञों में से एक हैं। आज हम एक बहुत ही अहम सवाल लेकर यहाँ बैठे हैं। अक्सर जो लोगों को हृदय रोग के जो मरीज़ होते हैं उन्हें खास तौर पर ये सलाह दी जाती है कि उन्हें अपनी डाइट में ड्राई फ्रूट्स को खास जगह देनी चाहिए, खास तौर पर अखरोट का सेवन जो है वो किया जाना चाहिए। तो सबसे पहले Doctor Saheb नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। Doctor Saheb, मैं सबसे पहले सीधे सीधे यही जानना चाहूँगी कि ड्राई फ्रूट जो हैं उन्हें अपनी डाइट में शामिल करना हृदय रोग के मरीजों के लिए फ़ायदेमंद साबित होता है या फिर उल्टा असर दिखा सकता है?
नमस्कार। जी नहीं, अ, जो ड्राई फ्रूट्स के बारे में एक भ्रांति है कि इसमें चर्बी बहुत ज़्यादा होती है और ये शायद ख़तरनाक होता होगा हार्ट के लिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। चर्बी कई तरह की होती हैं। कुछ चर्बी होती है जो हृदय के लिए गुणकारी होती है, कुछ होती हैं जो हानिकारक होती हैं। तो जो गुणकारी चर्बियाँ होती हैं, जिनको हम पॉली अनसैचुरेटेड फैट्स कहते हैं, वो जितने भी नट्स हैं उनमें उनकी मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। तो वो कभी हार्ट को नुकसान नहीं करती हैं और उसकी उसकी सलाह हम ज़रूर देते हैं कि आप खाएं। लेकिन एक जो कॉशन है जो हमेशा ध्यान रहना चाहिए, क्योंकि चूंकि इनमें चर्बी है तो चर्बी से वज़न बढ़ने का हमेशा खतरा होता है। तो ऐसा ना हो कि साहब आप इतनी चर, इतना ज़्यादा ड्राई फ्रूट खा रहे हैं कि आपका वज़न बढ़ गया है, तो जो उसका गुणकारी प्रभाव है वो उसको वो निगेटिव कर देगा। अदरवाइज़ कोई भी आप ड्राई फ्रूट खाएं, चाहे वो काजू हो या अखरोट हो, बादाम हो, किसी के खाने में कोई ऐसा नुकसान नहीं है और सारी की सारी जो हैं वो हार्ट के लिए फ़ायदेमंद है।
Doctor Saheb, ख़ास तौर पर नट्स को लेकर बहुत सारी डिस्कवरीज होती रहती है, बहुत सारे रिसर्च पेपर्स तैयार किए जाते हैं और कई एक में ये भी लिखा होता है कि नट्स में या ड्राई फ्रूट्स में अपने आप में इतना ऑयल होता है कि वो काफ़ी ज़्यादा लोगों के लिए हानिकारक होता है। ऐसे में लोग असमंजस में पड़ जाते हैं कि ड्राई फ्रूट्स ख़ास तौर पर अखरोट जो है उसका सेवन करें या फिर ना करें।
नहीं, जैसा मैंने अभी बताया कि जो चर्बी होती है वो कई तरह की होती है। कुछ चर्बियाँ होती हैं जो एक्चुअली हेल्प करती हैं, जो हमारे शरीर में जो धमनियाँ हैं उनमें जहाँ चर्बी जमा होता है, तो अगर आप अच्छे चर्बी की मात्रा बढ़ाइएगा तो वो, वो जो गंदा चर्बी जमा होता है धमनियों के अंदर वो एक्चुअली वॉश आउट हो जाता है और जो खतरा है आपके ऊपर heart attack का वो टलता है। तो अखरोट भी वैसे ही है, अखरोट से कोई ऐसा अभी तक तो ऐसा कुछ नहीं पाया गया है कि वो हानिकारक है। उसका जो भी तेल जो उसमें होता है वो अनसैच पॉली अनसैचुरेटेड फैट ज़्यादा होते हैं। सैचुरेटेड फैट ही होते हैं जो ख़तरनाक होते हैं और सैचुरेटेड फैट्स की मात्रा नट्स में कम होती है। तो जो डाइट जो रिकमेंडेड है हार्ट के बचाव के लिए, जिसको हम मेडिटेरेनियन डाइट कहते हैं, उसमें नट्स का बहुत इम्पोर्टेंस है। किसी भी तरह का नट्स अगर आप खाते हैं तो आपके लिए बहुत ही बेहतर होगा, इसमें कोई शक नहीं।
Doctor Saheb, अब एक आखिरी सवाल मैं ये जानना चाहूँगी कि खजूर को लोग कहते हैं कि हार्ट डिजीज़ेस के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं, dates are very good for heart patient, तो क्या ये बात सही है कि डेट्स खाने से हार्ट अटैक के चांसेस जो है वो रिड्यूस हो जाते हैं?
ये तो नहीं जानता हूँ कि खाने से हार्ट अटैक का चांसेस कम हो जाता है, लेकिन लाइक एनी अदर फ्रूट और लाइक एनी अदर नट, जो खजूर होता है, वो भी उसमें कोई कोई अभी तक तो ऐसा कुछ नहीं देखा गया है जिससे कि हार्ट को प्रॉब्लम हो या हार्ट अटैक का रिस्क बढ़ जाता है। तो खजूर भी किसी भी फ्रूट की तरह है, लाइक अ ड्राई फ्रूट, और उसमें कोई, जैसा मैंने कहा, अभी तक तो कोई ऐसा नहीं नहीं ऐसी कोई जानकारी है कि डेट्स खाने से। और जहाँ तक मैंने अभी बताया कि भाई मेडिटेरेनियन डाइट में खजूर भी एक है जो रिकमेंडेड है, तो ऐसी कोई बात नहीं, खजूर is a very safe thing for heart, no doubt.
उम्मीद करती हूँ कि Doctor Saheb ने जो सारी बातें बताई हैं आपने उन्हें ठीक तरीके से सुना और समझा होगा। इसी के साथ बहुत जल्द मुलाकात होगी Doctor Saheb के अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अगर वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन या मेल बॉक्स के माध्यम से आप हमें बता सकते हैं कि Doctor Saheb से आपके क्या सवाल हैं। धन्यवाद।